Hello दोस्तों, welcome back once again on Awaken Brains. मैं आप सब दोस्तों का एक बार फिर से Awaken Brains पर welcome करता हूं, स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं J K S S B forester job and J K S S B inspector forest protection job के full details of physical standard test and physical endurance test यानी कि walk test के बारे में कंप्लीट डिटेल में यहां पे बात होगी। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसी तरह के वीडियोस कंटेंट को देखने के लिए हमें जरूर सपोर्ट करें। सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो हमारे एंड से आप इन फ्यूचर भी रिसीव करते रहें। अगर दोस्तों एट the end ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा, अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट में फीडबैक देना ना भूलिएगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहां पे आज बात होगी J K S S B forester job and J K S S B inspector forest protection job full details of physical standard test and physical endurance test यानी कि walk test के बारे में, जिसको हम P S T and P E T भी कहते हैं, with all the facts and the figures, और पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा और दोस्तों से लिया हुआ एक्सपीरियंस भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों यहां पे how to qualify the physical standard test and physical endurance test, जिसको हम walk test भी कहते हैं, for both of the jobs, forester and inspector forest protection force के लिए। तो बने रहिएगा इस वीडियो के साथ शुरू से लेके लास्ट तक, स्टेप बाय स्टेप हर एक पहलू के बारे में यहां पे बात की जाएगी, आपको कंप्लीट बताया जाएगा कि किस तरह से आप walk test, physical standard test करने के बाद क्वालिफाई कर सकते हैं। तो तो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी बात यहां पे प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन से। क्वालिफिकेशन प्रेस्क्राइब्ड आप देख सकते हैं फॉरेस्टर पोस्ट के लिए सबसे पहले मैं बता दूं आपको दो स्टार लगने हैं और इंस्पेक्टर की पोस्ट लेने के बाद आपको तीन स्टार जो हैं वो लगेंगे। यहां पे हम बात कर रहे हैं प्रेस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन की, तो आपको फॉरेस्टर के लिए प्लस टू होना जो है वो जरूरी है और साइंस का सब्जेक्ट आपको प्लस टू में होना चाहिए। जबकि इंस्पेक्टर की क्वालिफिकेशन पर अगर आप नजर डालें तो आपको बैचलर्स होना जरूरी है, बैचलर्स की डिग्री आपके पास चाहिए, वो किसी भी फील्ड में हो, medical, non medical, arts, humanities जिसको कहते हैं, कॉमर्स हो, लॉ हो, कोई भी ग्रेजुएट, बीटेक हो, और लेकिन साइंस का सब्जेक्ट आपको ट्वेल्थ में यहाँ पे भी चाहिए और यहाँ पे भी चाहिए, तो यहाँ पे ट्वेल्थ और यहाँ पे ग्रेजुएट आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन रहेगी। उसके बाद आप नीचे चलें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जेंडर, मेल और फीमेल की हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर मेल्स के लिए, एक सौ पचास सेंटीमीटर फीमेल्स के लिए, chest normal चौरासी सेंटीमीटर, चेस्ट नॉर्मल फीमेल्स के लिए उन्यासी सेंटीमीटर, चेस्ट एक्सपेंशन दोनों के लिए पाँच सेंटीमीटर होगा। लेकिन यहाँ स्लाइट सा डिफरेंस है जेंडर मेल और फीमेल में। हाइट आपको यहाँ पे जो है मेल के लिए थोड़ा डिफरेंस होगा, मेल्स के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई है इंस्पेक्टर में, जबकि यहां पे आप फॉरेस्टर में देखें तो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर ही मांगी गई है। फीमेल्स का क्राइटेरिया सेम है, एक सौ पचास centimetre, उन्यासी सेंटीमीटर चेस्ट नॉर्मल, एक्सपेंशन इसकी पांच सेंटीमीटर चाहिए। बाकी मेल्स में भी सेम है, सिर्फ और सिर्फ हाइट में डिफरेंस आ रहा है, एक सौ पैंसठ और एक सौ तिरसठ के बीच में सिर्फ दो सेंटीमीटर का डिफरेंस आ रहा है। उसके बाद यहां पे इंपॉर्टेंट बात है walk test की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। फिजिकल स्टैंडर्ड क्वालिफाई करने के बाद आपको पच्चीस किलोमीटर एज अ मेल चार घंटे में सफर तय करना है और as a female सोलह किलोमीटर चार घंटे में सफर तय करना है। और साथ ही साथ कंसर्न डिस्ट्रिक्ट से C M O chief medical officer की फिटनेस सर्टिफिकेट जो है इशू होनी चाहिए। और क्राइटेरिया ऑफ सिलेक्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों के लिए मेरिट बेस्ड जो है रिटन एग्जामिनेशन बेस्ड सिलेक्शन होगी, लेकिन फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और walk test आपको एलिजिबल कर देगा रिटन टेस्ट के लिए। तो क्लियर हो गया यहाँ पे कि पहले आपको physical test, physical standard test और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट यानी कि walk test को क्लियर करना होगा। उसके बाद आप सेकंड स्टेज रिटन एग्जामिनेशन के लिए अपीयर हो सकते हैं। तो यहां तक I hope कि ये जनरल मैंने जो आपके साथ डिस्कस किया आपको क्लियर हो गया होगा। तो process of selection step by step for both of the jobs के लिए क्वालिफिकेशन होना बहुत जरूरी है। क्वालिफिकेशन के बिना आप एलिजिबल नहीं है। फॉरेस्टर के लिए मैंने बोल दिया कि ट्वेल्थ होनी चाहिए लेकिन साइंस, और इंस्पेक्टर के लिए ग्रेजुएट होने चाहिए लेकिन ट्वेल्थ में साइंस। और इसी तरह से फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होगा। और उसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन के स्टेप्स में तीसरा स्टेप है walk test. अब हम नीचे चलते हैं, यहाँ पे आपको फॉरेस्टर जॉब के बारे में जो मैंने आपको क्वालिफिकेशन इन डिटेल ऊपर डिस्कस की दोनों जॉब्स के लिए, फिलहाल हम फॉरेस्टर को ले रहे हैं तो फॉरेस्टर के लिए क्वालिफिकेशन आपको पता चल चुका होगा। फिजिकल स्टैंडर्ड में आपकी आसानी के लिए मैंने पैरामीटर्स ऑफ फिजिकल स्टैंडर्ड आपको दिए हैं दोबारा यहाँ पे ये देख सकते हैं आप। एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए मेल्स को, चौरासी सेंटीमीटर नॉर्मल चेस्ट चाहिए और एक्सपेंशन पांच सेंटीमीटर का चाहिए। और फीमेल्स को एक सौ पचास सेंटीमीटर की हाइट चाहिए, उन्यासी सेंटीमीटर चेस्ट नॉर्मल चाहिए, एक्सपेंशन पांच सेंटीमीटर का। और आपकी आसानी के लिए इसको मैंने कन्वर्ट किया है फीट्स एंड इंचेस में।
मेल्स आप देख सकते हैं जब हम एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर को कन्वर्ट करते हैं तो पाँच फीट पैंतीस इंचेस बनता है। और इसी तरह से यहाँ पे आप इंचेस को नज़र मार सकते हो, चेस्ट नॉर्मल को, और यहाँ पे एक्सपेंशन के इंचेस को नज़र मार सकते हो। इसी तरह फीमेल्स की कितनी फीट कितनी इंच हाइट चाहिए ये यहाँ आपको दिख जाएगा, four point nine three in general जो है feet four feet and ninety three inches जो है four point nine three inches जो है आपकी जो है हाइट चाहिए। इसी तरह से यहाँ पे आपको चेस्ट नॉर्मल भी दिखेगी, चेस्ट एक्सपेंशन भी दिखेगी। तो आपकी आसानी के लिए यहाँ पे मैंने फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट या सॉरी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के कन्वर्टेड जो है मेजरमेंट्स भी आपको दिखा दिए। अब इंस्पेक्टर के अंदर अगर चलें हम इसी पोस्ट में देखें हम तो parameters of physical standard test आपकी स्क्रीन पर ये रहा, हाइट मेल और फीमेल के लिए, इसी तरह से चेस्ट नॉर्मल, इसी तरह से एक्सपेंशन, और फिर यहाँ पे कन्वर्टेड मेजरमेंट में आप फीट एंड इंचेस को देख सकते हैं। पॉज भी कर सकते हैं वीडियो को और आराम से देख सकते हैं। इसी तरह से चेस्ट नॉर्मल में भी आपको दिखेगा और यहाँ पे एक्सपेंशन में भी दिखेगा। तो मैं आपको बता दूं फिर भी मेल्स के लिए पाँच feet forty point forty two inches जो हाइट चाहिए, फीमेल्स के लिए four point four feet and ninety point ninety three inches जो है आपकी हाइट चाहिए। इसी तरह से यहाँ पे देख सकते हैं, इसी तरह से यहाँ पे देख सकते हैं। तो आ, कोई भी दिक्कत हो आप कमेंट में भी देख बता सकते हैं अगर आपको कोई परेशानी आ रही हो समझने में। तो यहाँ पे अब हम एक बात और आपसे शेयर करते हैं कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो है ये नेचुरल क्वालिटीज़ के बेस पे होता है। नेचुरल क्वालिटीज़ का मतलब क्या है कि हाइट जो है अब आप बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि ये कुदरती तौर पे आपकी हाइट अगर लंबी है तो आप इसको छोटा नहीं कर सकते, आपकी अगर छोटी है तो बढ़ा नहीं सकते। तो ये नेचुरल क्वालिटी है। इसमें आप अगर क्लियर हो चुके हो, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आप एलिजिबल हो गए हो, आपकी हाइट, चेस्ट मेजरमेंट सब कुछ ठीक है, तो यहाँ पे आपकी आसानी के लिए और बता दूं कि हाइट इस तरह से आपकी मेजर होगी और ये स्केल वहाँ पे लगा होगा। तो इस तरह से आपको ये दिखा दूं कि इस तरह से यहाँ पे ये जो आपका ऊपर का टॉप होगा वो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर पर रखा जाएगा। अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो इसको ऊपर लिया जाएगा, अगर आप इक्वल हो, बराबर हो तो आपको क्लियर कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपका सर जो है इसके साथ टच नहीं हो रहा है, गैप आ रहा है, बीच में दिख रहा है, तो आप जो है हाइट से रह जाएंगे। इस तरह से वहाँ पे हाइट मेजर होती है। मैं आपको वीडियो में भी बताऊंगा हाइट की भी और चेस्ट की भी आगे। फिलहाल हम यहाँ पे बात कर रहे हैं आपको फोटोग्राफ दिखा के कि हाइट मेजरमेंट कैसे होगी दोनों के लिए, फीमेल्स के लिए भी आपने देखा और मेल्स के लिए भी देखा होगा। यहाँ पे आपको इस तरह से इस टूल से जो है वो चेस्ट जो है वो मेजर की जाएगी, वो मैं भी वीडियो में भी आपको दिखाऊंगा। अब मेल्स की चेस्ट जो है कहाँ से मेजर होती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कहाँ पे रखा गया है मेजरमेंट का टूल। और फिर इसी तरह से फीमेल्स को अगर कोई दिक्कत है कि हमारी चेस्ट कहाँ से जो है मेजर होगी, तो यहाँ पे रख के आपको मेजर किया जाएगा। ये आप फोटोग्राफ में भी देख सकते हैं आराम से कि कहाँ से आपकी चेस्ट मेजर की जाएगी, और मेल्स भी आप आराम से देख सकते हैं कि चेस्ट आपकी कैसे मेजर होगी। ये आपकी आसानी के लिए फोटोग्राफ्स में अभी दिखा रहा हूँ।
और बाद में आपको मैं वीडियो भी दिखाऊंगा दोनों का प्रैक्टिकल किस तरह से हाइट एंड वो जो है चेस्ट मेजर की जाती है। तो ये रहा आपका चेस्ट मेजरमेंट का टूल। तो नेक्स्ट पड़ाव यहाँ पे है walk test का। इसके बाद आपका walk test होगा। जब आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट क्वालिफाई कर जाएंगे तो walk test को हम फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट भी कहते हैं। तो जेंडर्स में आप देख सकते हैं फीमेल मेल के लिए पच्चीस किलोमीटर मेल चार घंटे में, फीमेल सोलह किलोमीटर चार घंटे में। और ट्रैक अभी अननाउन है क्योंकि अभी ऑफिशियल डिटेल्स नहीं आई है। ट्रैक हो सकता है जो मैंने जो है गेस वर्क किया है, नेशनल हाईवेज भी हो सकते हैं। नेशनल हाईवे के रोड को बंद किया जाए कुछ देर के लिए तो आपको दौड़ाया जाए टाइमिंग के हिसाब से, या ग्राउंड भी हो सकता है, स्टेडियम भी हो सकता है, लॉन्ग लिंक रूट्स भी हो सकते हैं। तो ये मैं अभी सिर्फ गेस रूट बता रहा हूँ कि इन जगहों पे आपका लॉन्ग जो है ये walk test होगा, लॉन्ग रनिंग होगी। तो अब आपकी और आसानी के लिए यहाँ पे माइल्स को मैंने कन्वर्ट किया है किलोमीटर्स में कि माइल्स को अगर हम देखें तो कितना माइल्स बनता है। ये वन माइल होता है is equal to one point six zero nine kilometre और पच्चीस किलोमीटर को माइल्स में कन्वर्ट करते हैं हम तो fifteen point fifty three forty three miles आता है। केस स्टडी मैंने यहाँ पे थोड़ा एग्जाम्पल देने के लिए आपके लिए लिया है। Defence race, police race, belt forces की रेस जो है वो सोलह सौ मीटर की होती है। जो तेज भागना होता है साढ़े छः मिनट में, जो जो कि मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। जब मेरा खुद का क्वालिफाई हुआ था जम्मू कश्मीर पुलिस सब इंस्पेक्टर का एग्जाम, तो मैंने भी ये क्वालिफाई किया था। Some bad lucks were there कि मैं आगे क्वालिफाई नहीं कर पाया सेकंड स्टेज को। और मेरे काफ़ी सारे दोस्त हैं जिन्होंने इसको क्वालिफाई किया, फिर बाद में रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद भी वो मेरिट आउट हुए। उनसे भी डिस्कस करने के बाद मैं आपसे ये चीज़ें आज जो डिस्कस करने जा रहा हूँ वो बिल्कुल एक्सपीरियंस पे के बेसिस पे डिस्कस करने जा रहा हूँ, तो आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। तो हम बात कर रहे हैं सोलह सौ मीटर की रनिंग के बारे में, तो वो साढ़े छः मिनट में डिफेंस पुलिस में, बेल्ट फोर्सेज में होती है, कभी छः मिनट की भी होती है, साढ़े पाँच मिनट की भी होती है, depending upon the different criteria of different belt forces. तो यहां पे ये रेस इस रेस से बिल्कुल डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है यहां पे आपको बता दूं, this is based on your full strength base, because less distance में लेस टाइम में आपको ये कवर करना होता है। लेकिन ये वाला जो क्राइटेरिया है ना दोस्तों, walk test का फीमेल और मेल के लिए पच्चीस किलोमीटर और सोलह किलोमीटर चार घंटे का, ये बिल्कुल डिफरेंट है इससे, क्योंकि यहां पे आपको अपनी लास्ट जो अपनी स्ट्रेंथ है, फुल स्ट्रेंथ है, उसको यूज करके थोड़े से टाइम में बहुत ज्यादा तेज दौड़कर ये वाला टारगेट पूरा करना होता है सोलह सौ मीटर वाला। लेकिन यहां पे आपको ये रेस थोड़ी सी डिफरेंट है, इसके लिए मैं आपको यहां पे आज स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि इस रेस को, इतनी लंबी रेस को कैसे पूरा किया जाए पच्चीस किलोमीटर चार घंटे में, सोलह किलोमीटर चार घंटे में।
तो अब हम बात करते हैं an average human can slowly run. U K based fitness website से मैं डेटा लेकर बता रहा हूं आपको। U K based fitness website कहती है man typically run at an average of nine point four kilometres per hour, whereas women can run at an average of eight point four kilometre per hour. According to Marathon Handbook कहती है the average pace for a logged run is nine point five three per mile when it comes to training, making the average humans running speed about six mile per hour. This data comes from the average across both sexes over the entire year. दो हज़ार इक्कीस का डेटा दे रहा हूं। So it's good approximation of a typical training pace. So on an average nine kilometre plus minus for both the males and females जो है वो रन कर सकते हैं। अगर हम आठ किलोमीटर भी दोस्तों रखते हैं एक घंटे में, तो आप समझ सकते हैं कि आठ जो है किलोमीटर अगर एक घंटे में हो सकता है, दूसरे घंटे में आठ और तीसरे घंटे में आठ, तो हमारा टारगेट जो वैसे ही तीन घंटे में पूरा हो जाता है। अगर हम दस किलोमीटर भी रखते हैं, यहाँ पे आपको मैं बता दूं दस किलोमीटर भी एक घंटे में रख सकते हैं और नौ किलोमीटर भी रखें तो तब भी हम तीन घंटे साढ़े तीन घंटे में इस सफ़र को जो है आराम से पूरा कर सकते हैं। लेकिन ट्रेनिंग के बाद, कंप्लीट इस पे वर्कआउट करने के बाद, ऐसे ही नहीं पहले दिन जाकर आप जो है इस रनिंग को पूरा कर सकते हैं। इसके लिए आपको पहले से प्री प्लान करना होगा, तभी जाके मैं आपके साथ ये वीडियो एडवांस में शेयर कर रहा हूँ, डिस्कस कर रहा हूँ। I hope कि इससे आपको काफ़ी हेल्प होगी और इस वीडियो को आप काफ़ी सपोर्ट करेंगे, इस चैनल को भी प्यार दिखाएंगे। सब्सक्राइब का बटन अगर अभी तक प्रेस नहीं किया होगा तो ज़रूर प्रेस कर लेंगे। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे strategy to clear this walk test. तो यहाँ पे कुछ ओपिनियंस हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। पहले ओपिनियन और उसके बाद हम स्ट्रेटजीज पे आएंगे। फर्स्ट ओपिनियन क्या कहता है, first start normal and go with the pace, slow walk to jogging, then step by step initially, then increase it day by day. कहने का मतलब ये है कि पहले कह रहे हैं कि आपको नॉर्मल स्टार्ट करना होगा, पेस अपनी स्लो रखनी होगी, जैसे कि आप जॉगिंग कर रहे हैं, तो स्टेप बाय स्टेप इसको आहिस्ता आहिस्ता दिन ब दिन इंक्रीज करना होगा। It's not too difficult but on initial stage you have to practice at moderate level. उसके बाद besides do not try to practice पच्चीस kilometre in your first day. पहले ही दिन जाके आप पच्चीस किलोमीटर कभी भी ट्राई मत कीजिएगा, इससे you may fall down on earth unconscious while practicing because body is not trained yet. So इसलिए आपको थोड़ा थोड़ा इंक्रीज करना होगा अपना stamina. Which necessities you need, comfortable pair of shoes होने चाहिए, अच्छे शूज होने चाहिए, स्पोर्ट्स के शूज होने चाहिए, वाटर बॉटल होनी चाहिए, पानी आपको पीना है ताकि डिहाइड्रेटेड फील ना करो, और स्पोर्ट्स सूट सूट होना चाहिए, मींस की स्पोर्ट्स सूट होना चाहिए आपको, ट्राउज़र या हल्की सी सॉफ्ट टी शर्ट्स और ट्राउज़र पहन के जो है रनिंग करनी है, भारी कपड़े पहन के नहीं करने। What you need to do is, firstly your goal should be five kilometer run and do not look at a time. If it is possible accompany with your friend. तो अगर आपको पहले दिन पहले शुरुआत से ही अगर आप घड़ी पर नज़र रखेंगे तो फिर आप कॉन्शियसली उस पर फोकस नहीं कर पाएंगे। तो पहले आप पहले दिनों में आपको टाइम नहीं देखना है, अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में दौड़ने की कोशिश करनी है। और उसके बाद सात दिन होने के बाद कॉन्शियस प्रैक्टिस करने के बाद स्ट्रेच your limit, फिर आठ किलोमीटर तक आपने भागना है। फिर दस दिन के बाद आपने बारह किलोमीटर तक भागना है। Then this time takes short breaks लेनी है, आपको पानी पीना है और साथ साथ में आपको अपना गोल जो है वो फॉलो करते रहना है। और इसी तरह से आपको ये दो हफ्ते तक अपना गोल जो है फॉलो करना है। आप पंद्रह दिन के बाद your workout once again suppress your limit and your destination should be sixteen kilometre तक बढ़ा देना है। For your starting point then stick with the with this for next fifteen days तक आपको सोलह किलोमीटर पर रहना है। Further more force your legs to run for twenty kilometre, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको बीस किलोमीटर तक लेना है। Now and increase the number of breaks which you take while practice. फिर follow this routine until you feel comfortable with this task. फिर इसी टास्क के साथ चलता रहना है। Once you do, add two to three kilometer extra in a week, hence one and a half month later you may be got your desirable goal. फिर आपको यहाँ पे आपकी रनिंग का आप गोल जो है वो अकम्प्लिश कर सकते हैं। कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। Do not forget to follow the precautions, जैसे कि आपको पानी खुला पीना है, पाँच पाँच लीटर तक का पानी अगर आप आ, हो सके तो आप कोशिश करेंगे तो आप पिएंगे और आपको डिहाइड्रेटेड बिल्कुल भी फील नहीं होना है। वर्कआउट आपने अच्छे से करना, पानी आपको अच्छे से लेना है, डाइट आपको अच्छी से लेनी है। उसके बाद यहाँ पे ब्लैक ग्राम्स, ये जो है आपको पता है कि वो काले चने की दाल और गुड़ के साथ आपको जो भिगो के उस दाल को रखना है रात को किसी बाउल में, और उसके बाद सुबह उसको जैगरी के साथ अर्ली मॉर्निंग में खाना है, इससे आपका स्टेमिना बढ़ेगा। और उसके बाद आपको जूसेस लेने हैं, फ्रूट्स खाने हैं, सोयाबीन चीज़ वगैरह, जो भी आपको हेल्दी फूड लगता है वो आपको खाना है। यहाँ पे कोई लिस्ट पर्टिकुलर मैं शेयर नहीं कर रहा हूँ, वो आपको भी पता है कि हेल्दी फूड्स क्या क्या होंगे, आप इंटरनेट पे जाके सर्च भी कर सकते हैं। Whenever you feel pain in your chest stop running. अगर आपको छाती में दर्द हो रही है, नीचे कहीं पे आपको दर्द हो रही है, स्टोमक में भी दौड़ते दौड़ते कभी दर्द होती है, मसल्स में, टांगों में दर्द होती है, तो आपको रेस्ट लेना है, क्योंकि हेल्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप हेल्थ पे नज़र नहीं रखोगे, हेल्थ की तरफ फोकस नहीं रखोगे तो आप अपना गोल पूरा नहीं कर पाओगे। तो ये नहीं है कि आपको बॉडी के साथ खिलवाड़ करना है। अगर आपको बॉडी इजाज़त दे रही तो आप दौड़ोगे, स्टेमिना आप आहिस्ता आहिस्ता बिल्ड करोगे, एक ही बार जान मारने की कोशिश ना करें। सेकंड ओपिनियन यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि I think four hours time for twenty five kilometre is more than enough. ये मैं भी समझता हूँ। An average runner runs little more than ten kilometre in an hour which practically is a kind of a jogging without any load, you should be able to complete twenty-five kilometer. If you are running twenty-five kilometer, you must in uh, be in some practice also. फिर तीन आवर्स तो मैक्सिमम होते हैं, कंप्राइजिंग बोथ जॉगिंग या वॉकिंग करके आप तीन घंटे में ये सफ़र पूरा कर सकते हो। साढ़े तीन भी रख लो, चार भी रख लोगे तो काफ़ी है। An average runner completes the same distance in less than twenty two point five hours. तो यहाँ पे हम उन रनर्स की बात नहीं करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा मैराथन की रेसेस दौड़ते हैं, उनके साथ हमारा कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन on an average human being इस टास्क को पूरा कर सकता है। यहाँ पे सोल्जर की एग्जांपल देते हुए कहा गया, even the soldier with a full battle load, means की full soldier full battle load का मतलब होता है कि पूरा जंगी एक सोल्जर जो पूरे जंग के लिए तैयार है, उसके साथ साथ सारी यूनिफॉर्म कंप्लीट पहनी है, बुलेट प्रूफ जैकेट पहना है, गन्स हैं उसके पास, और भी बहुत सारा सामान है लड़ाई के लिए। तो टिपिकली अठारह से बीस किलो का लोड लेकर वो पच्चीस किलोमीटर जो है तीन घंटे पंद्रह मिनट में पूरा करता है। बट हम सोल्जर नहीं है। यहाँ पे मैं ये बात भी आपके साथ शेयर कर लूँ, तो ये अगर हम मैं आपको एग्जाम्पल्स दे रहा हूँ कि ये टास्क ये लोग इस तरह से करते हैं, तो हमें तो चार आवर्स का टाइम दिया गया है। तो इस तरह से मैं आपको साथ साथ में एग्जाम्पल भी बता रहा हूँ कि हमें इतनी भी जान नहीं मारनी इनकी तरह, लेकिन हमें स्लो स्टार्ट करके अपने इस टास्क को पूरा किसी भी सूरत में हम कर सकते हैं और ये अचीवेबल गोल है। नेक्स्ट यहाँ पे आपके साथ बात कर रहा हूँ important tips and the points to note down for walk test. पच्चीस किलोमीटर कैसे होगा चार घंटे में पूरा। तो सबसे पहले आप रनिंग जो है वो देखें, स्टाइल कैसे कैसे आपको रनिंग करनी है। एक तो आपने ग्रुप्स में रनिंग करनी है, हेल्दी स्टाइल में रनिंग करनी है, दौड़ते भागते हंसते खेलते बात करते। और रोड्स आपको थोड़ा इंकरेज करने के लिए बता रहा हूँ, ये रोड तो इंडिया के रोड है नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको जे एंड के के रोड्स भी नीचे दिखाऊंगा। इस तरह से आपने ट्राई करना है कि अपने ग्रुप्स में दौड़ें, आप बात करें एक दूसरे के साथ, हंसी मजाक करें, थोड़ी देर थोड़ा सीरियस थोड़ा फन, सब कुछ मिलाकर जो है ये ऐसी फिजिकल एक्टिविटीज़ हम पूरा कर सकते हैं। इसमें गुस्सा, मूड, तैश में या रश में भागते ही रहना और किसी से बात ना करना, इस तरह के गोल्स आप अचीव कर सकते हो, लेकिन आपको ये लॉन्गर रन में मदद नहीं करेगा क्योंकि ये प्रैक्टिस है। तो प्रैक्टिस में आपको इस तरह की इमेजेस को याद रखना है, बात करते रहना है, रेस्ट भी करना है, थोड़ा सा अपने आइडियाज़ को शेयर करना है, दूसरों की भी बात को सुनना है, ग्रुप्स में दौड़ना है, चाहे वो मेल्स आपकी फ्रेंड्स हों, फीमेल्स आपकी फ्रेंड्स हों, मेल्स फ्रेंड हो, तो वाइस वर्सा आप दौड़ सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे फोटोज़ पे अगर हम मैं आपको बता दूं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ रोड्स जो है यहाँ पे जे एंड के में मैंने पहले आपको बता दिया, नेशनल हाईवे भी हो सकता है, लिंक रोड्स भी हो सकते हैं, साइड रोड्स भी हो सकते हैं, और कहीं पे भी आपको दौड़ाया जा सकता है। पच्चीस किलोमीटर का टास्क आपको पूरा करना है। तो इस तरह की लोकेशंस आपके सामने मैं शेयर कर रहा हूँ कि हो सकती हैं, चढ़ाई भी हो सकती है, प्लेन भी हो सकता है, और इस तरह का रोड भी हो सकता है, हाईवे भी हो सकता है, लिंक रोड भी हो सकता है।
तो watch the videos how the height and chest is measured for both the males and female. Practical base पे मैं आपको ये दिखा रहा हूं। पहले आप ये वीडियो देखिए कि हाइट एंड चेस्ट कैसे मेजर की जाती है बोथ मेल्स और फीमेल्स के लिए, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं।
पाने के लिए खोना भी पड़ता है ना, ये भी जरूरी है। तो आपने
तो दोस्तों आपने देखा होगा वीडियो में कि किस तरह से हाइट एंड चेस्ट को मेजर किया गया, मेल्स को भी और फीमेल्स को भी। हाइट किस तरह से मेजर की गई, चेस्ट किस तरह से मेजर की गई। तो इस तरह से आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो है वो क्वालिफाई होगा और फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे walk test के लिए, जो कि मिशन है पच्चीस किलोमीटर चार घंटे के अंदर। तो अब हम सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट टिप्स एंड पॉइंट्स बताने वाला हूं जो आप खुद भी नोट डाउन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी ये पी डी एफ आपको मिल जाएगा। तो यहां पे इन पॉइंट्स पे आप जरूर फोकस करिएगा जब आप इस पच्चीस किलोमीटर चार घंटे के टाइम में इस टास्क के लिए जाएंगे। पच्चीस किलोमीटर चार घंटा और सोलह किलोमीटर चार घंटे के टास्क के लिए मेल्स एंड फीमेल्स जब भी जाएंगे आप मेरे दोस्त जो देख रहे हैं व्यूअर्स, तो इन पॉइंट्स का आप ध्यान रखेंगे। सबसे पहला पॉइंट है स्लो your pace. आपको अपनी पेस को स्लो करना होगा। You will save energy for both bonus miles by slowing your pace. आपको फील करना होगा पहले कंफर्टेबल, उसके बाद आपको कन्वर्सेशन में रहना होगा। और a good rule of thumb है कि आप नब्बे सेकेंड्स ऐड करें to two minutes per mile to your normal pace. तो ये आप याद रखें।
दूसरा पॉइंट है do one long run per week. एक हफ्ते में कम से कम आप एक लॉन्ग रन पूरा का पूरा जो है कवर करने की कोशिश करेंगे, जान नहीं मारेंगे। अगर हो रहा है तो अच्छी बात है, नहीं हो रहा है तो क्विट कर देंगे, फिर नेक्स्ट वीक दोबारा से। Get durable sneakers. Short short में बता रहा हूं कि आपको अच्छा शूज होना बहुत ज़रूरी है। अच्छा कंफर्टेबल शूज़ ज़रूरी नहीं है महंगा आठ दस हज़ार का जूता पहनेंगे तो फिर ही दौड़ा जाता है। मैं दो सौ रुपये का शूज़ पहन के भी दौड़ा हूँ और मैंने क्वालिफाई भी किया था। तो यहाँ पे वो मैं आपको बात बता रहा हूँ कि स्नीकर्स आपके अच्छे होने चाहिए। अच्छे से यहाँ पे मेरा बिल्कुल भी मतलब नहीं है पैसे का। आपका शूज़ ढाई सौ का भी हो सकता है, ढाई हज़ार का भी हो सकता है और दस हज़ार का भी हो सकता है, जिसको जो मन करे। तो स्नीकर्स अच्छे लेना, उसका सोल अच्छा होना चाहिए, अंदर से आपको कंफर्ट फील करवाना चाहिए जब आप रनिंग कर रहे हो तो। Have a well tailored training plan. तो आपको वेल टेलर्ड ट्रेनिंग प्लान पहले से प्रिपेयर करना है। Quickly becomes a lifestyle. The training involve should match one's level of fitness and it's important to set challenging but reachable goal आपको सेट करना है। ऐसा गोल नहीं कि आपको सौ किलोमीटर का गोल सेट कर दो तो पता चले तो दस दिन तक आप पहुंचे ही नहीं। तो रीचेबल गोल सेट करने हैं प्लानिंग के साथ। ईट हेल्दी, आपको खाना मैंने ऊपर भी बताया हेल्दी खाना है, और काले चने आपको भिगो के रखने हैं, ये ताकत देने के काम आते हैं, गुड़ के साथ आपको खाने, क्योंकि इस तरह से अगर नहीं खाए जाएंगे, ये मैंने खुद भी किया है, तो काफ़ी हेल्प मिलती है, ताकत भी मिलती है। उसके अलावा भी लाखों चीज़ें आपके पास पड़ी होंगी, आप खुद भी सर्च कर सकते हो, अपने घर वालों को पूछ सकते हो, किसी फिटनेस फ्रीक से पूछ सकते हो। तो आपको हेल्दी आइटम्स, हेल्दी फूड में क्या क्या खाना होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं, जूस है, फ्रूट है, हेल्दी मील है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और डिपेंडिंग अपॉन कि आप वेजिटेरियन हैं, नॉन वेजिटेरियन, ये सेकेंडरी बात आ जाती है, तो वो सारी चीज़ को आप कंसिडर करके जो है आप हेल्दी फूड ज़रूर लें। वार्म अप, वार्म अप पर for any athlete और recreational runner, warming up before a high intensity activity such a long distance running is imperative. अब यहाँ पे वार्म अप ज़रूरी होता है क्योंकि आप a combination of some stretching exercise, ten minute walk before the run are highly recommended to eliminate chance of muscle pulls और क्रैम्प से बचने के लिए आपको वार्म अप करके जो है अपने मिशन पे निकलना होगा। जब भी, जिस दिन भी आप रनिंग के लिए जाएं तो थोड़ा वार्म अप कर लें, एक्सरसाइज कर लें, पुशअप कर लें, हाई जंप लॉन्ग जंप कर लें, थोड़ा सा आठ दस मिनट का अपनी बॉडी को थोड़ा सा उस जो है कंडीशन में लाएं, उसके बाद आप अपना ट्रैक शुरू करें। कूल डाउन, कूल डाउन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Most of the people will warm up before a run but forget to cool down. तो आपने रनिंग से पहले जब वार्म अप किया ताकि आपको वो एनर्जी मिली, लेकिन जब आपने वो टास्क खत्म किया तो कूल डाउन करने से पहले ही आप घर चले गए, तो वो बात भी आपको कूल डाउन ज़रूर करना है, अपने आप को रिलैक्स फील करवाना है। Cool down is just an important as warm up. After long distance आपको कूल अप कूल डाउन दस मिनट के लिए बॉडी को कूल डाउन करना है रिकवरी के लिए, ये बहुत ज़रूरी है। आपको हाइड्रेटेड रहना है, क्या पानी आपको खुला पीना है, जितना ज़्यादा आप लिक्विड पियेंगे आपको उतना ज़्यादा रनिंग में आसानी होगी, आपको पानी की कमी महसूस बिल्कुल भी नहीं होने देनी है।
Do not run too soon after having a meal. खाना खाते ही आपको भागना नहीं है। यहाँ पे तो तीन घंटे बताया जा रहा है, लेकिन मैं आपसे सजेस्ट करूंगा कि कम से कम आपको एक खाना खाने के बाद आप दो घंटे ढाई घंटे का गैप ले सकते हैं। उसके बाद ज़्यादा भी लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, तो गैप लें ज़रूर, खाना खाते ही भागने की कोशिश ना करें। पेस the run, यहाँ पे one mistake long distance runner often make is failing to pace themselves. Pace the run means understanding for your body's natural limit क्या है उसको समझने की कोशिश करनी है। Pushing too hard too early you may find yourself unable to finish the distance during a workout और इन कंपटीशन। तो इसलिए आप ट्रैक से भटक जाएंगे, तो आप अपनी बॉडी की लिमिट्स को उसके मुताबिक ही जो है वो रनिंग और टास्क अपना पूरा करने की कोशिश करें। यूज़ अ टाइमर, टाइमर का यूज़ करें आगे कुछ दिनों के बाद, स्टार्टिंग में नहीं। और टाइमर से आपको हेल्प होगी। आप वॉच भी यूज़ कर सकते हैं, डिजिटल वॉच यूज़ कर सकते हैं। आप आजकल बहुत अच्छी अच्छी एंड्रॉयड ऐप्स जो हैं वो आईओएस ऐप्स जो हैं वो आ चुकी हैं। आप गूगल प्ले स्टोर पे, आईओएस ऐप स्टोर पे जाके डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो फिटनेस के बारे में काफ़ी सारी ऐप्स आई हैं जिसमें आपको रनिंग, हार्ट बीट और भी बहुत सारे डिफरेंट फंक्शंस जो हैं वो मिल जाते हैं। उनको भी यूज़ करके आप इन ऐप्स को यूज़ करके इस टास्क को पूरा करने की कोशिश कर सकते हैं। इससे आपको और आसानी होगी, अच्छा भी महसूस होगा। इंक्रीज the mileage gradually, तो आपको अपनी माइलेज को इंक्रीज ग्रेजुअली करनी है। इन डिटेल पढ़ने के लिए आप पॉज करके इस वीडियो में पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हो इसलिए मैं शॉर्ट शॉर्ट अपनी बात कर रहा हूँ। तो इंक्रीजिंग the mileage gradually मतलब है लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग के लिए आप इंक्रीमेंटल है, growth is a key. As a rule increase the weekly mileage by no more than ten percent. इस तरह से आपको आहिस्ता आहिस्ता अपनी माइलेज बढ़ानी, इंजरी प्रिवेंशन भी करनी है, आपको ध्यान रखना है कहीं आप इंजर्ड ना हो जाएं। तो जो टास्क आपको अचीव करना है फाइनल स्टेज पे जाके, वो कहीं उसको अचीव करने से पहले कहीं खतरनाक इंजरी आ गई तो फिर आप ग्राउंड में पहुंच नहीं पाएंगे, उस ट्रैक पे पहुंच नहीं पाएंगे, तो फिर कैसे आप पच्चीस किलोमीटर या सोलह किलोमीटर का टारगेट जो है पूरा करेंगे। तो बॉडी को भी ध्यान रखना है, इंजरी कोई आनी नहीं चाहिए। इसके बाद रेस्टिंग आफ्टर रनिंग, तो ये ज़रूरी है हर हमेशा जब भी आप रनिंग करके आएँ तो आप अपनी बॉडी को ज़रूर रेस्ट दें, इसलिए कि आपके नेक्स्ट डे के लिए आपकी प्रिपरेशन होगी। जब आप बॉडी को थकाने के बाद इसको कूल डाउन करेंगे, रेस्ट देंगे, तो दूसरे दिन आपकी बॉडी आपको सपोर्ट करेगी। फिर preparing for a long distance race, तो लॉन्ग डिस्टेंस रेस के लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है। प्रिपरेशन जो है रेस के लिए ग्रेजुअल होनी चाहिए। फिर ट्रेनिंग इंक्लूड्स, ये इसमें लॉन्ग डिस्टेंस रेस के लिए eat well, stay hydrated, maintaining of the training schedule, that is incremental weekly mileage के बेसिस पे।
नेक्स्ट है इसमें make your run runs interesting. As much as some people love long distance running, covering the same distance route regularly can quickly become boring and monotonous. तो एक जैसा जो है आपका ट्रैक रहेगा, हर दिन उसी सेम ट्रैक पे भागते रहेंगे तो थोड़ी आपको भी बोरिंग सी फील होगी। तो आप क्या कर सकते हैं इस चीज़ को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, आप रूट्स डिफरेंट एक्सप्लोर करें, चेंज करें रूट्स। एक दिन अगर आप एक रास्ते पे दौड़ रहे हैं, दूसरे दिन किसी दूसरे रास्ते को तलाश करें, तो अपने रूट्स भी चेंज करें ताकि आपका इंटरेस्ट बना रहे। Alternate hard days of training जो है विद the rest, ये आप ज़रूर करें कि एक दिन आप आई स्लो काम कूल डाउन मतलब इजी वाली एक्सरसाइज करें, ट्रेनिंग करें, दूसरे दिन आप थोड़ा हार्ड कर लें, फिर तीसरे दिन या दूसरे दिन रेस्ट करके तीसरे दिन थोड़ी हार्ड ट्रेनिंग कर लें, हार्ड रनिंग कर लें। आल्टीट्यूड रनिंग मीन्स आप पहाड़ों पे, अगर आपके आस पड़ोस में कहीं पहाड़ हैं छोटे मोटे, तो आप उन पर भी चढ़ने की कोशिश करें। छुट्टी पे, वीकेंड पे, छुट्टी के दिन, संडे के दिन आप थोड़ा उन पहाड़ों पर भी ट्रैक जो है करें, एक घंटे का, डेढ़ घंटे का, दो घंटे का सफ़र करें, इससे आपका स्टेमिना जो है बिल्ड होगा। Break your run into the section, sections में आप जो है वो अपनी रनिंग को ब्रेक करके दौड़ेंगे, आहिस्ता आहिस्ता थोड़े थोड़े स्टेप वाइज आप अपने डिस्टेंस को कवर करेंगे। आप अपने ग्रुप्स के साथ भी ट्रेनिंग ले सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ, ये मैंने भी किया है। तो ग्रुप्स में ये होता है कि एक दूसरे की हेल्प भी हो जाती है, एक दूसरे के साथ बंदा इंटरेस्टिंग गप्पें भी मारता है, दोस्ती यारी की बातें भी करता है, खाता पीता भी है और टास्क को भी साथ साथ में एक दूसरे को देखकर जो है वो पूरा करता है। कभी कभी आप डिस्करेज भी होते हैं, लेकिन अपने दोस्त को देखते हुए इनकरेज भी होते हैं। तो आप वीकेंड पे भी लॉन्ग रन कर सकते हैं, छुट्टी के दिन लॉन्ग रन कर सकते हैं, ग्रुप में दौड़ सकते हैं, कभी आप सिंगल भी दौड़ें तो ग्रुप में भी टाइमिंग रख सकते हैं। तो बहुत सारे तरीके हैं इस टास्क को पूरा करने के लिए। तो यहाँ पे बात कर रहा था कि ग्रुप्स के साथ भी आप रनिंग करें। It may be easier to find a safe group in an area that you get together to do a long runs. वो आपके क्लासमेट हो सकते हैं, बैचमेट हो सकते हैं, जो इस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं वो भी हो सकते हैं। तो ग्रुप बना दें, ज़्यादा नहीं जमघट्टा, लेकिन पाँच छः लड़कों का ग्रुप आप ज़रूर बनाएं। इससे मोटिवेशन मिलती है, एक दूसरे को हेल्प भी मिलती है और एक दूसरे को सपोर्ट भी मिलती है। Be aware of your running posture, अपने रनिंग पोस्चर के बारे में ज़रूर अवेयर हो कि आपका रिस्ट कहाँ जा रही है, हाथ कहाँ जा रहा है, आर्म्स कहाँ जा रहे हैं। Head should be upright so you can clearly see where you are heading. तो सर झुका के बिल्कुल रोड पे नहीं देखना, फ्रंट सीधा स्ट्रेट देखना है ताकि आपको आगे आने वाली हर गतिविधि पे भी नज़र रहे और अपने टास्क को भी आप पूरा कर सको। Your back should be straight and your breath should be deep. Your runner foot fall should be also straight. Running in the right posture ensures optimal performance for the athlete. तो यहाँ पे आप एथलीट तो नहीं बनने जा रहे हो, लेकिन अपना टास्क पूरा करना है तो इन बातों का ध्यान जरूर रखना है। At the end final thoughts मेरी साइड से हैं। Most important is your will power, जो मैंने अभी तक बात नहीं की थी। तो will power मैं आखिर में बोलूंगा कि अगर जिसके पास will power है, जो करना चाहता है, जिसका एटीट्यूड है, जिसका बिलीफ है, जिसका कॉन्फिडेंस है, तो वो ये पच्चीस किलोमीटर, सोलह किलोमीटर चार घंटे में रेस कर सकता है। तो पहले तो आपको will power होनी चाहिए, एटीट्यूड आपका होना चाहिए, आपका बिलीफ और आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए, फिर आपको सारी चीजें साथ देंगी। By studying Starting slow and gradual building endurance and test strength should through some of the tips and provided above जो मैं बता रहा हूँ। uh, मैं दोबारा आपको बता दूं कि आपको will power, attitude, belief, confidence होना चाहिए। By starting slow and gradually building endurance and strength through some of the tips provided above जो मैंने डिस्कस की, you can incrementally increase your fitness level at your own pace safely and in a healthy way. तो इस तरह से आप जो है अपना पच्चीस किलोमीटर, सोलह किलोमीटर का जो है टास्क वो जो है वो पूरा कर सकते हैं, मेल्स एंड फीमेल दोस्त, फ्रेंड्स, व्यूअर्स जो भी। तो दोस्तों यही थी कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा था वीडियो की शक्ल में यहाँ पे कि हम कैसे फॉरेस्टर और इंस्पेक्टर का physical endurance test, physical standard test clear कर सकते हैं, walk test कैसे हम क्लियर कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और यूजफुल बातें, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था about how to qualify the physical standard test and physical endurance test, walk test for both of the jobs, forester and inspector. I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव लगा होगा, अच्छा लगा होगा। जो भी बातें मैंने यहाँ पे शेयर की होंगी आपको I hope कि अच्छी लगी होंगी। इसके अलावा अगर आप भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें इस वीडियो में जोड़ना चाहते हैं, ऐड ऑन करना चाहते हैं हमारे नॉलेज को भी और बाकी सारे व्यूअर्स को भी हेल्प करना चाहते हैं, तो कमेंट में फीडबैक आप ज़रूर दें। और इसके अलावा कौन सी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए ताकि हम इस पच्चीस किलोमीटर और सोलह किलोमीटर के टास्क को चार घंटे में पूरा कर सकें दोनों जॉब्स के लिए। तो for more information you can visit the different websites to take more help and useful tips. So this was my little effort to help you how to succeed for twenty-five kilometer and sixteen kilometers walk test in four hours for both the job, for both males and females, inspector, forest protection force job के लिए भी और forester job के लिए भी। Hope uh, you will love it, like it, share it, and most importantly subscribe the Awaken Brains YouTube channel and make a beautiful and wonderful comments as a feedback. और आप दोस्तों इस वीडियो को देख रहे थे, अभी तक अगर आप इस वीडियो के साथ जुड़े हुए हैं तो thank you so much guys once again for watching Awaken Brains and this video. Do not forget to like, share, subscribe and support. All the best and God bless you all.